Hello everyone, welcome to Global Online. So आज की ये वीडियो आप सभी nta ugc net उम्मीदवारों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका टारगेट जून 2023 ugc net examination को qualify करना है, लेकिन इस समय बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज ये हो रहे हैं कि मई का फर्स्ट वीक भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी तक एनटीए की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया। एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स हमसे ये भी क्वेरीज कर रहे हैं कि क्या एग्जामिनेशन की डेट्स इस बार चेंज हो चुकी है, क्या जून में एग्जाम नहीं होगा, जुलाई में एग्जाम होगा। तो आज इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीजों के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। हम एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के देखेंगे कि एग्जैक्टली क्या एनटीए चाहता है और क्या एनटीए ने अपने लास्ट पब्लिक नोटिस में सभी स्टूडेंट्स के साथ शेयर किया था। तो आप सभी के माइंड में भी अगर ये सारे क्वेश्चंस हैं तो आप सभी इस वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। इसी के साथ मैं सेशन को आगे बढ़ाने से पहले आपको ये भी बता देना चाहती हूँ कि ये जो भी इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं, अभी तक एनटीए की तरफ से कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। ये हम अपने एनालिसिस और एनटीए ने पहले कैसे काम किया है उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ही प्रिडिक्शन करने वाले हैं। ओके, इसी के साथ स्टूडेंट्स, एग्जाम अगर आपका जून में नहीं होता है तो जुलाई में तो डेफिनेटली होगा ही। आप लोगों को बस अपनी तैयारी में जुड़े रहना है एंड इस कम समय में आपके 100% सिलेक्शन की गारंटी के साथ मैं पेपर वन का रिवीजन क्रैश कोर्स आपके लिए लेकर आई हूँ। इस क्रैश कोर्स के एंडलेस बेनिफिट्स हैं, ये आपको इस शॉर्ट पीरियड में भी पेपर वन का पूरा syllabus इसमें आपको मिल जाएगा। डेली लाइव लेक्चर्स के साथ हम आपके पेपर वन के सारे टेन यूनिट्स कवर करवाने की गारंटी देते हैं। एंड उसके साथ ही स्टूडेंट्स, आप चाहे हिंदी मीडियम में पेपर वन पढ़ रहे हो या फिर इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हो, सभी के लिए सेपरेट लाइव लेक्चर्स हम प्रोवाइड कराते हैं। एंड फुल syllabus नोट्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, जिसमें पेपर वन के टोटल टेन यूनिट्स के पीडीएफ है। इन पीडीएफ को बहुत इजीली आप लोग डाउनलोड करके अपने डिवाइस में, अपने मोबाइल या लैपटॉप कहीं पर भी रन करके पढ़ सकते हो। सिक्सटी से भी ज्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पर आपको मिलते हैं, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इससे आपको क्लियर आइडिया भी हो जाएगा कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि two thousand plus MCQ question bank हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस क्वेश्चन बैंक में आपको हम previous year questions, most expected questions and most repeated questions provide कराते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स आज ही इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा। इसमें से इस कंप्लीट कोर्स के अलावा आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। एंड इसको ज्वाइन करने के लिए आप इन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हो या फिर ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपको फ्री वीडियोस का एक्सेस भी मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप स्टोर सेक्शन पर जाओगे, आपके सामने सर्च बार आएगा। सर्च बार में ugc net 2023 लिखने के बाद आपके सामने रिवीजन क्रैश कोर्स दिखेगा। इस पे आप क्लिक करोगे, आपके सामने ओवरव्यू आ जाएगा जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। देन कंटेंट सेक्शन पर जाते ही आप देख सकते हो free videos English medium students के लिए है। अगर आप हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में एक्सप्लेनेशन और पीडीएफ या सेशंस चाहते हो तो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम बोथ स्टूडेंट्स के लिए ये लाइव लेक्चर्स हैं, डेमो लेक्चर्स हैं।
एंड यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test 2000 plus MCQ PDF and इसमें फ्री वीडियोस भी अवेलेबल हैं जो कि आपको डेफिनेटली बहुत पसंद भी आएंगे एंड ये आपको एग्जाम में बहुत ज्यादा मदद भी करेंगे अच्छा स्कोर करने में। तो आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट करके सारी जानकारी आज ही ले सकते हो। इसके अलावा स्टूडेंट्स अब देखो, अब हम आ चुके हैं nta ugc net की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप यहाँ पर डेट और टाइम भी देख सकते हो। अभी हम यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट देख रहे हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स देख सकते हो लास्ट जो स्कोर कार्ड आया था पिछले साइकिल का वही नोटिस है। इसके बाद एनटीए ने जून 2023 में होने वाले एग्जाम से रिलेटेड कोई भी पब्लिक नोटिस जारी नहीं किया है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात क्लियर कर देना चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स लगातार ये पूछ रहे हैं कि 13 जून से 22 जून के बीच में एग्जाम होने की बात एनटीए कर रहा है, लेकिन आज हो चुका है मई का फर्स्ट वीक ऑलमोस्ट कंप्लीट, अभी तक कोई नोटिस नहीं आया, तो क्या एग्जाम नहीं होगा? मैं आपको बता देती हूँ, आपके कंफ्यूजन को बिल्कुल क्लियर कर देती हूँ कि एग्जाम होने के अभी भी 100% चांसेस हैं। देखो स्टूडेंट्स, लास्ट साइकिल जो हुआ था आप लोगों को पता है कि 21 फरवरी से एग्जाम होना था एंड जनवरी के फर्स्ट वीक में एनटीए ने पब्लिक नोटिस जारी किया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि लगभग डेढ़ महीने के अंदर एनटीए ने जो प्रॉमिस किया था उसी डेट में एग्जाम को कंडक्ट भी करवाया। तो इस बार भी यही हो सकता है कि अभी मई मंथ पूरा पड़ा है, जून मंथ पूरा पड़ा है, तो लगभग डेढ़ महीने का समय अभी भी एनटीए के पास है। तो हम ये एक्सपेक्ट कर कर चल सकते हैं कि nta exam 13 जून से 22 जून के बीच में जरूर कंडक्ट करवाएगा। अगर फिर भी एक हम साइड फेस भी इस चीज का लेकर ये चल सकते हैं कि अगर 13 जून से एग्जाम नहीं होता है तो 20-22 जून से तो डेफिनेटली एग्जाम स्टार्ट हो ही जाएगा। सो ओवरऑल इस वीडियो में हम यही कंक्लूड करते हैं कि एनटीए जैसा प्रॉमिस कर रहा है वैसे काम कर रहा है, बहुत ही ज्यादा फास्ट तरीके से एनटीए ने इस बार काम किया है। तो डेफिनेटली आप लोगों का एग्जाम होगा, आप बस अपनी तैयारी में लगे रहिए। आपको बार-बार यहाँ वहां परेशान होने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें भी मैसेजेस और कॉल्स कर रहे हैं कि एग्जाम कब होगा, पब्लिक नोटिस कब आएगा। बस मेरा यही कहना है आप सभी को कि आप अपनी तैयारी पे लगे रहिए। आप अपना टारगेट ये रखकर चलिए कि आप लोगों ने कम से कम 10 जून तक अपना पूरा सिलेबस कवर कर लेना है। ओके, इसके बाद का जो समय बचेगा उसमें आप लोग क्या कर सकते हो, अपनी रिवीजन भी बहुत अच्छे से कर सकते हो, है ना। तो ये आप लोग अपना टारगेट रखकर तैयारी करते रहिए। हार्ड वर्क से ज्यादा स्मार्ट वर्क अगर करोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ज्यादा से ज्यादा सॉल्व कीजिए, आप लोगों को बहुत हेल्प हो जाएगी। क्योंकि अगर आप लोग टॉपिक वाइज चीजों को पढ़ने जाओगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि सिलेबस में खास करके ये पॉइंट मैं नए स्टूडेंट्स के लिए बात कर रही हूँ, अगर।
आप लोग पहली बार एग्जाम दे रहे हो और सिलेबस के हिसाब से तैयारी करोगे तो आपके बहुत सारे टॉपिक्स मिस हो जाएंगे, क्योंकि सिलेबस में कितनी चीजें ऐसी हैं जो कि दिखती नहीं है लेकिन एग्जाम में हर बार पूछी जाती है। ओके, सो इस पे भी अगर सेपरेट सेशन आप चाहते हो तो मैं जरूर आपके लिए लेकर आऊंगी, आप बस मुझे कमेंट करके एक बार बता दीजिए। ओके, सो ओवरऑल फाइनल यही है कि एग्जाम आप लोगों का जून के लास्ट वीक में जरूर हो जाएगा, इससे ज्यादा पोस्टपोन बिल्कुल भी होने के चांसेस नहीं है। तो आज ही अपनी तैयारी पे जुड़ जाइए। रिवीजन क्रैश कोर्स को आप जरूर चेक कर सकते हो। फ्री वीडियोस यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल हैं, डेफिनेटली पसंद आएंगी, आप इनका एक्सेस जरूर कर लीजिएगा। So thank you so much for watching this video and I wish you all.